यह तो आपाक काल की स्थिती है, जब न्यायले का फैसला आप परड़ दे रहे हैं, जो आप चाह रहे कर रहे हैं, ऐसी ताना साही, ऐसी बद्धी मागी जो अध्यादेश कल रात में आया है, तो यह अध्यादेश कहता है, कि चाहे दिल्ली की जंता केजरीवाल को चुनकिदे, लेकिन दिल्ली को केजरीवाल नहीं चलाएगा, दिल्ली को केंद्र सरकार चलाएगा भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हुए, एक बार फिर ये साबित किया है, कि वो एक ताना सा है, ना लोकतंत्र मानते हैं, ना सुप्रीम कोट मानते हैं, ना सम्विधान मानते हैं साथियो नमस्कार, मैं हूँ नीरच पटेल और आप देख रहें नेशन जन्मत, लोकतंत्रिक प्रिक्रिया से प्रधान मंत्री बने नरेंद्र मोदी, खुद को ताना साह, बात्साह समझने लगे हैं, यही बज़े है कि ताना साह का इगो, देश के किसी भी समयधानिक धाचे से, यहां तक की सुप्रीम कोट से भी उपर निकल गया है, बीते गैरा मई को सुप्रीम कोट की सम्मिधान पीठने, जिसमें चीप जस्टिस के साथ ही, पांच अन्य जस्टिस भी थे, यह माना था कि उप राज्यपाल, प्रसासक की भूमका में, चुनी हुई सरकार के उप पर नहीं हो सकते, और दिली की सरकार को नोंने अधिकार दिया था, कि किस अधिकारी का कहां ट्रांस्वर पोश्टिंग करनी है, यह अधिकार दिली की चुनी हुई सरकार के पास होना चाहिए, इस निर्णे के आने के बाद, बातसा का इगो हर्ट हो गया, और आनन फानन मे बात्साह यानि की मोधी सरकार एक अध्यादेस लेकर के आई खेर ये बताना तो अब व्यर्थी हो गया है कि उसमें राष्टपती का अनुमोधन भी हो गया केंद्र सरकार कोई भी अध्यादेस चोरी छुपे रात के अंधेरे में बारा बजे लेकर के आए वो समयदानिक हो या ना हो लेकिन उस अध्यादेस पर राष्टपती को अपनी मोहर लगानी ही लगानी है तो मोहर लग गई और अब जो अध्यादेस आया है उसने फिर से उपराजिपाल को दिल्ली के प्रसासक के रूप में न्युक्त कर दिया है मतलब कोई भी ट्रांसपर पोस्टिंग होगी उसमें अंतिम निर्णे लेने का अधिकार दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास नहीं बलकि दिल्ली के उपराजिपाल यानि की केंद्र सरकार के पिठ्ठू के पास होगा रात के अंहेरे में बात्साह का इगो संतुष्ट करने के लिए जो अध्यादेश लाया गया है उस अध्यादेश के तहत राश्ट्री राजधानी सिविल सेवा प्रादीकरन की स्थापना की गई है जो ट्रांसपर, पोस्टिंग, सतरक्ता और अन्य प्रासंगिक मामलों से संबंदित, विशियों के संबंद में दिल्ली के उप्राजपाल को सिफारिस करेगा, इस प्रादीकरन का अध्यक्ष दिल्ली के सियम को बनाया गया है, साथ ही उसमें चीप सेकेट्री, प्रधान की रहसाचिव और दो अन्य सदस्यों को रखा गया है, अध्यादेश के तह अत Agreed होते हैं आपस में सदस्योंमें और अध्यक्ष में भी तो उसके लिए अध्यक्ष की बात माननी नहीं होगी बल्कि उपराजपाल की बात मान्न होगी मतलब सीदे सीदे सब्दों में कह दिया गया है कि अब उपराज जिपाल ही दिल्ली का बॉस यानि की प्रसासक होगा इस मामले को लेकर आम आदमी पार्टी सीधे सीधे प्रधान मंती नरेंदर मोधी पर हमला कर रही है और उनको ताना साह है क्रूर प्रसासक जाने किन किन सब्दों से नवाजा जा रहा है आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसत संजे सिंग का गुस्सा इन सब्दों में सुना जा सकता है जब नियाले का फैसला आप परड़ दे रहे हैं ये तो आपातकाल की स्थिति है कि जो आप चाहरे कर रहे हैं ऐसी ताना साही ऐसी बद्दिमागी तो इसलिए ये जो फैसला आया है ये सीधे तोर पर बताता है कि भारत के प्रधान मंत्री को ना इस देश के लोगतंत्र में यकीन है ना इस देश के संगी धाचे में यकीन है भारत के प्रधान मंत्री को ना इस देश के चुनी हुई सरकारों में और जनता की सुविधाय देने में यकीन है और ना ही भारत के सरवोच्य न्यायाले और संविधान में यकीन है उनको सिर्फ तानसाही करनी है, उनको सिर्फ गंडे से सरकार चलानी है, जो अध्यादेश कल रात में आया है, तो ये अध्यादेश कहता है, कि चाहे दिल्ली की जनता केजरीवाल को चुन के भेजे, चाहे दिल्ली की जनता अर्विंद केजरीवाल को विधान सभा में 90 प्रत चलाएगी ये कहता है ये अध्यादेश जो रात के अंधेरे में कल केंदर सरकार लेकर आई मोधी सरकार के इस अध्यादेश के बाद फिर से न्याय पालिका कारपालिका बिधाईका के बीच सक्तियों के बटवारे को लेकर के बहस चिड़ गई है आम आदमी पालिका मानना है कि केंदर सरकार को इस तरह का अध्यादेश जारी करने का अध्यार ही नहीं है जिसमें सुप्रीम कोर्ट की सम्मिधान पीठ ने कोई निर्णे दिया हो सुप्रीम कोर्ट की सम्मिधान पीट जिसकी अध्यक्षता चीप जश्टिट डीवाई चंदर चून कर रहे थे 11 माई को अपना निर्ने देते हुए उन्होंने कहा था दिल्ली में सभी प्रसासिनिक मामलों से सुपरवीजन का अधिकार उपराज पाल के पास नहीं हो सकता दिल्ली की चुनियोई सरकार के हर अधिकार में उपराज पाल का दखल नहीं हो सकता अगर किसी राज में कारिकारी सक्ती केंद्र और राज के बीच बटा हुआ होता है तो ये देखना चाहिए कि राज के कामकाज पर केंद्र हावी ना हो जाए अगर ऐसा होता है तो ये संगी, सासन, प्रणाली और लोकतंत्र के मोल्यों के खिलाफ होगा आदर्स इस्तिती तो ये है कि सेवाओं से जुड़े मामले दिल्ली सरकार के पास होना चाहिए अगर मंत्रियों का नीतियों को लागू कराने वाले अधिकारियों पर कोई हक नहीं होगा तो वो काम कैसे कर पाएंगे अब इस बात का सम्मेधानिक और सैध्दान्तिक पक्ष सुप्रीम कोट जादा बहतर समझ सकती है मगर ब्योहारिक पक्ष ये है कि अगर चुनी हुई सरकार के पास ही ये अधिकार नहीं होगा तो वो अधिकारियों से काम काज कैसे करवा सकती है अगर मोधी सरकार अन्य केंदर सासित प्रदेशों का हवाला देते हैं तो उसमें और दिल्ली की स्थिति में अंतर है देश के किसी अन्य केंदर सासित प्रदेश में चुनी हुई सरकार नहीं होती है वहाँ उपराजपाल भेज दिया जाता है उसी के माध्यम से सरकारें चलती हैं मगर दिल्ली में चुनी हुई सरकार होती है जिसको जनता चुन करके भेजती है तो लोकतंत्र में चुनी हुई अधिकार के पास ज्यादा सक्तियां होनी चाहिए सुप्रीम कोट ने उस समय भी माना था कि पुलिस सार्वनिक विवस्था और भूमी से सम्मंदित मामले केंदर सरकार के पासी रहने चाहिए लेकिन दिल्ली के सरकार को ये अधिकार होना चाहिए कि वो कौन से अधिकारियों से कौन सा काम करवाना चाहती है मगर सुप्रीम कोट के स्निर्णे ने बात्सा का इगो हर्ड कर दिया उसको अपनी ब्यक्तिकत पर आजए मैसूस हुई तो सारी सक्तियों का इस्तमाल करते हुए अध्यदेश लाया गया और दिल्ली सरकार पर थोप दिया गया अध्यदेश लाने की टाइमिंग भी देखिये जिस समय सुप्रीम कोट छुट्टी पर जा रही थी उसी समय आनन फानन में रात भी रात में यह अध्यदेश लाया गया और दिल्ली सरकार को पकड़ा दिया गया कि अब तुम्हारे उपर फिर से उपराज पाल प्रसासक की रूप में बॉस की रूप में राज्य करेंगे इस पूरे मामले में नेशन जन्मत के दर्सक क्या सोचते हैं यह हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा कि सुप्रीम कोड की समिधान पीट का निर्ने एक चुनी हुई सरकार को अधिकार देने का सही था या एक बाथसा का इगो संतुष्ट करने के लिए केंद्र सरकार जो अध्यादेश लेकर के आई है वो ज़्यादा उचित है देखते रहें ने संजन्मत जागरुक और सजग बने रहिए जै विज्ञान जै समिधान जै लोकतंत्र धन्यवाब